हलो एन वेलकम तू प्रेपाई एस माई नेम इस तोशान त्यादव एन टोड़े एर गूंग तोवर वेरी इंपॉर्टेंट कॉंसेट ओपर्चुनिटी कॉस्ट क्या होती है आज की छोटी सी वीडियो में हम समझेंगे अगर हम देखें इसको की होती क्या है तो जो भी आपके पास सेकेंड बेस्ट अल्टेनेटिव है उसको सेक्रिफाइस करनी की जो कॉस्ट है उसको हम ऑपर्चुनिटी कॉस्ट कहते हैं इसकी फीलिंग लेते हैं भाई एक्जांपल की थुरू अचा एक्जांपल मैं सबसे प Autmost priority है क्योंकि आप ये काम कर रहे हैं अच्छा मेरा सवाल आप से है किए i-ю नहीं देख रहे होते तो आपका Second Alternative क्या था आप सेकंड्ली क्या काम कर रहे होते लेड़से आप कुछ और पढ़ाई कर रहे होते हैं अगर आप history की पढ़ाई कर रहे होते आपने मेरी वीडियो देखने के चकर में आपने अपनी opportunity cost loss कर दी वो opportunity cost है क्या? आपका second best alternative studying history वो आप नहीं पढ़ पा रहे हो क्यों? क्योंकि आप ये video देख रहे हो that means कि आप history नहीं पढ़ पा रहे हो आपका second best alternative is what, it is opportunity cost, I hope कि आप बात समझ गए, तो opportunity cost क्या है, आपके पास life में कई choices होगी, आप IIT कर लें, आप IS बन लें, आपके पास कई choices होगी, लेकिन आपने एक choice pick की होगी, और आपके पास second जो choice होगी आपकी, जिसको आपने pick नहीं की होगी, वो second choice आपकी क्या है, वो जो आपने sacrifice की, that is nothing but your opportunity cost, nothing but your opportunity cost, this is the whole concept of opportunity cost, बहुत easy था, मैंने आपको पहले ही कहा था, opportunity cost क्या है, cost of sacrificing, second best alternative, आपके पास हमेशा दो choices होगी, choice A and choice B, आप हमेशा एक choice लेते हो, जो आप करते हो, और second जो best choice होती है, उसको sacrifice करना पढ़ता है, उसको हम opportunity cost बोलते हैं, मेरा यहा अपने hand में भी cash hold किया है, 10,000 रुपीज का, आपके पास 10,000 रुपए भी हाथ में cash है, आपके हाथ में cash है, यह आपकी सबसे topmost choice होगी, अगर आप हाथ में cash नहीं रखते, तो आप secondly क्या करते हो, हो सकता है, बैंक में जाकर आप क्या करते, उसको deposit करते, और उससे आपको interest मिलता, उससे आपको interest मिलता, that means कि क्या मैं ये बात बोल सकता हूँ, ध्यान से सुनिएगा, क्या मैं ये बात बोल सकता हूँ, कि the cost for holding money in your hand, the opportunity cost for holding money in your hand is interest, is interest, पैसा हाथ में hold करने की opportunity cost है क्या, second best alternative क्या होता बच्चो, बैंक में जाकर deposit करके interest कमाते, यह आप loss क्या कर रहे ह हो, यहाँ पर आप interest loss कर रहे हो, क्योंकि आपने हाथ में पैसा रखा है, आपने हाथ में पैसा रखा है, that means कि the cost, the opportunity cost of holding money in your hand as a cash is interest, इसको याद रखेगा, this is whole concept of opportunity cost, यही है opportunity cost का पूरा concept, बहुँच वोड़ा सा concept, बहुँच एजी concept, I hope कि आपको समझ में, अब आग होगा, आप कोई भी confusion नहीं होगी, आज के लिए इतना ही, thank you, नमस्ते, जैहन्द